अगर तुसी भी एक डॉग लवर हो और साड़े चैनल ते आयो नमे नमे ते दोस्तों सब तो पहले चैनल नो का लो सबस्क्राइब ते नारी दबाओ के अंटी दाइकन हो ताके हर तरह दी डॉग्स दी वीडियो ताटे तक असान जिनल पहुंच सके असलाम अलेकम फैन्स वेलकम टो यूट्व जनल पंजाबी शौक ते सब तो पहले ते अज बड़ी खुश कबरी यह जनाब बाजे उठे हैं सुबा खैर हों ते आठे नो वजदा टाइम हा ते वेलिव कम कम भी ने वेड़ के आ गया ते बड़ी खुशी हो यह होना के चैक क तो यह थरी मन्त अंदर अंदर आपां 100 क करने हैं एक लाग सब्सक्राइब लाजमी करने हैं जनाब इंशाला ता अला ता रिस्पोर्ट दे नाल ते फिर जवे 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 अपड़ा कम अच्छा जाएगा इंशाला ता नो फ्री डॉग्स भी अच्छी प्रीड दे मिला क करेंगे ते नेक्स आई जी वीडियो जनाब मैं यूसफ बाट साब गुजरात हो ठीक है गुल्टेर दे बहुत अच्छे श्युकीन अरसा है तकरीबन 40-42 साल तो गुल्टेर दा शौक कर देने जनाब उन्हें कुश्च करना मैं कर दोस्ताना ता ड़ी वाज दा जरीए गुजरात दे रहने जनाब ठीक है एस टाम बहरीन बैठे है बाई ने हो तो सब्सक्राइब करो आई तो इन चलत ला पहुंते काम शुरू कर देना डेली रूटीन दे वी लोग्स भी होंते आया करनगे और अपना जड़े तन फैसलाबादे पेंट ने जड़े ठीक है ता सब्सक्राइब करेंगे असलाबादे ने जाकर सब्सक्राइब करो बैल आइकन उन्दा भी प्रेस करो इंशरत ला रोटीन ये वीडियो ता नोथे मिला करेंगे फिर वीडियो ने तक देखो गुल्टेयर ब्रीड दे शुकीना दोस्तावासे बड़ी अच्छी वीडियो असलाम उलेकुम मेरे प्यारे बाईयो और बजर्गों हाँ बाई जान मैं बाई अर्सलान की वीडियो देखता रहता हूं डाग की और उनको गुल्टेयर कुतों के बारे में इंफ्रमेशन देता हूं और मैं कुछ गुल्टेयर कुतों की निशानियां बता रहा हूं और उ कुछ विखयर हो लिए नशतरई यह है जो वाइड गुल्टेर होते हैं इनके जो प्यूर गुल्टेर होगा उसके जो डब होता है वो मुझ या कान पे आता है जो प्यूर गुल्टेर होगा या फुल वाइड होगा वो अगर सार के पीछे डब चला जाए कहीं भी वो कुता गुल्टेर प्यूर नहीं हो सकता उसमें कोई न कोई करास है किसी भी नसल का गुल्टेर सिर्फ सार के आगे आगे गुल्टेर को डब होता है कान पे आंक पे कहीं भी किसी बाई को समय नहीं आई तो बाई अर्सलान को काल करके पूछ सकता है उसके बाद गुल्टेर जो है इसकी पूशल जो है ब्रीक और सीधी छोटी होती है लेकन कई नसल में गुल्टेर की पूशल थोड़ी सी उपर की तरफ उठती है वो भी गुल्टेर है उसके बाद कोहाटी गुल्टेर जो डाग हैं ये हाइट में बड़े भी होते हैं और चोटे भी और कोहाटी गुल्टेर में जिसको आप टैले कनू वाला या लपा गुल्टेर कहते हैं उनकी निशानी ये है कि उनकी लूई मोटी होती है जो सीधे कान वाले गुल्टेर हैं उनकी निस्बत सीधे कान वाले कुथों की लू झाल में तो वाइट करना है। फोटी फाइफ ऐसा तजर्बा था क्योंकि मैंने जब से आंग खो लिया गल्टेर कुतु में के बीच में रहा हूं और जो कुआती कुते हैं इनमें रेड नोज भी आ रही है लेकिन रेड नोज में फिर भी कोई ना कोई लड़ता है लांग टाम के लिए लेकिन ज्यादा ज करते हैं दूसरे नमबर पर आती है रेड कलर की सुरख उसमें भी कुछ ना कोई डाग जो है मदानी होता है बाकि वाइट कलर की नोज आती है उसमें बहुत ही कम चांस होते हैं कि वो मदानी डाग हो कि मदान में लांग टाम फाइट कार सके गुल्टे डाग में तीन किसम के नाक पाई जाते हैं साबसे एक नमबर पे जो आता है वो काले रंग का होता है दूसरे नमबर पे जो नाक आता है वो रैड कलर का होता है जिसको गलाभी कहते हैं तीसरे नमबर पे है वाइट कलर का जिसको सफेद कलर बोलते हैं इन सबसे सबसे एक नमबर पे जो सबसे अच्छा नाग है वो बलैक होता है दूसरे नमबर पे जो रैड बिंक होता है तीसरे नमबर पे वाइट सफेद होता है और जो बलैक नोज वाले हैं ज्यादा डाग अच्छे होते हैं जो कोई कोई डाग जो है फाइटर या लांग टैम लड़ने वाला निकलता है लेकिन वाइट नोज वाला मैंने आज तक नहीं देखा क्योंके मेरा 40 साल का तजरबा है क्योंकि मेरे वालत साब ने तकरीमन 45-45 साल का तजरबा था उनके बाद मैंने कुतु में ही आंखोली डाग में वलाथी गुल्टेयर डाग इन में दो कलर ज्यादा पाए जाते हैं एक सुरख और दूसरे नंबर पे काला ये वलाथी गुल्टेयर बिलकुल सेम खड़े कानू में होते हैं सिधे कानू वाले गुल्टेयर वाइट कलर की सेम उस तरह की होते हैं इन में ज्यादा त कान सीधे हाइट छोटी भी होती है और बड़ी भी उनका जिसका मतलब है कि उनका काद छोटा भी होता है और बड़े भी होते हैं जिसका काद बड़ा होता है उसकी फूशल भी थोड़ी बड़ी होती है और उसके बाद खड़े कानों वाले कौाटी गुल्टेर की यांखे ब निस्बत और खड़े कानू वाले की बार बरीक होते हैं जो गिरे हुए कानू वाला लपक गुल्टेर हैं उसके बार ज्यादा तर मोटे होते हैं किसी किसी के बरीक भी होते हैं और इन में नोजब इन में भी तीन कलर की पाई जाती हैं काली सुरख और सफेद असलाम अलेकूम मैं बाहिया स्वालान का बहुत मश्कूर हूँ क्योंके इन्होंने वीडियो बनाकर गुल्टे डाग की लोगों को पहचान बताई है और इनका चैनल बहुत ही अच्छा पूरहमन है और ये एमानदारी से वफादारी से अपना काम करते हैं इनका बहुत बहुत शुक्रिया और मैं इनकी वीडियो अक्सर देखता रहता हूँ असलाम अलेकूम मेरे प्यारे बजर्गों और प्यारे बाईयों जो मैंने आपको निशानियां बताई हैं इनके बताने में अगर मुझसे कोई गलती हुई हो तो मैं आप साथ से माफी चाहता हूँ इन्शालला अगर आप इंपे अमल करेंगे तो गुल्टेर डाग हरीदे वक्त या दो से लेते वक्त आपके साथ दोका नहीं होगा ये निशानियां दे के लेना इन्शालला मुझे माफ कर देना